बार एक ओर जहां बिहार पुलिस सो दो सो रुपे भी घूस के रूप में लेने को लेकर कानून के राज में वर्दी को शर्मसार करने पर तुली हुई है वही बक्तियारपूर रेल पुलिस ने इमानदारी का एक अनोखा मिसाल कायम किया है जो अनुमंदल में चर्चा का विशय बना हुआ है जानकारी के लिए बता दू की 10 फरवरी की रात्री को बक्तियारपूर से हावरा लोट रहे एक यात्री का जल्दबाजी में ट्रेन पकड़ने के दोरान एक प्लास्टिक का थेला छूट गया था जिसमें 9,888 रुपे नकद और कुछ आवश्यक कागजात रखा हुआ बक्तियारपूर रेल पुलिस को मिली थी बक्तियारपूर जियारपी ने उसे अमानत समझ कर अपने पास सुरक्षित रख लिया था पीरित यात्री आज लोट कर आया और उन्होंने बक्तियारपूर जियारपी को अपना दुखडा सुनाया सारी जाच पर्ताल के बाद जब बक्तियार पुर जियार पी आशवस्थ हो गई की छुटा हुआ थेला इसी व्यक्ति का है तो उन्होंने रुपे समेत वो प्लास्टिक का थेला पीगत यातरी के हवाले कर दिया थेला मिलने के बाद पीरित यात्री बक्तियार पुर रेल पुलिस को कोटी-कोटी धन्यवाद दिया नोच खसोट करने में माहिर बिहार पुलिस और रेल पुलिस को ऐसे इमानदार पुलिस वाले से सीख लेने की जरूरत है जो इमानदारी का तमगा तो लेते ही हैं समाज में सराहे भी जाते हैं रखकिशोर पिंकु के साथ हनिल कुमार की रिपोर्ट उस्जार रोप्य कर इनहोंने देना कर बताय कि इसमें तो रूपया है रोते यानिय। रूपया इसे सुचित किया जा सकता है तरफ हँ़र एम भाइं चुचुट गए गए जिनन्हें मॉबाइल गवर सुचुच किया और वह आध्मी आया परसंगर सरकास कहा जा रहा था प्रशंगर बक्तियार्पुर में इन ही किसी शॉदा में आया था अबने रिश्टेदार के हा वे लोगाटा जा रहा था झाल